स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम नेक्स्ट Chapter Percentage हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो परसेंटेज आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि आपको एग्जाम में कितने परसेंटेज मिलते हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार से आप थोड़ा बहुत तो दिमाग में आपके आगे आ ही गया होगा कि परसेंटेज मीन्स क्या होता है। किसी भी चीज़ को हंड्रेड से रिप्रेजेंट करने का उसी को परसेंटेज बोला जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम परसेंटेज के ऊपर देखो क्या-क्या देखने वाले हैं। सबसे फर्स्ट हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट नोट्स में परसेंटेज डेफिनेशन देखेंगे, उसका फॉर्मूला देखेंगे, किसी भी नंबर का किस प्रकार से परसेंटेज कैलकुलेट किया जाता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है परसेंटेज टू फ्रैक्शन चार्ट। तो देखो ये परसेंटेज चार्ट है, आप देख सकते हो आपके स्क्रीन के ऊपर। तो ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद एक नीचे छोटा चार्ट है जिससे कि आप सभी टाइप के परसेंटेज का फ्रैक्शन में कन्वर्जन कर सकते हो। उसके बाद हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल सॉल्व करने के बाद प्रैक्टिस सेट हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट नोट्स देखेंगे, उसमें हम फर्स्ट पॉइंट परसेंटेज डेफिनेशन। तो देखो percentage is defined as a given part और अमाउंट इन एवरी हंड्रेड्स। समझ रहे हो आप, जो भी गिवन पार्ट, जो भी मान लो फॉर एग्जांपल फिफ्टी परसेंट दिया है, फिफ्टी परसेंट मीन्स एवरी हंड्रेड में गिवन पार्ट या फिर गिवन अमाउंट डिफाइंड करने का, ठीक है। मतलब फिफ्टी परसेंट मीन्स देखो अगर आपके पास अगर दो एप्पल है, ठीक है, तो आप उसमें से फिफ्टी परसेंट मीन्स आप एक एप्पल किसी और को दे दोगे, ठीक है, समझ रहे हो। या फिर आपके पास एक पिज्ज़ा है तो फिफ्टी परसेंट मीन्स आप उसमें से आधा पिज्ज़ा खाओगे और आधा पिज्ज़ा किसी और को दे दोगे, ठीक है। अगर उसके हम चार पार्ट किए बराबर तो ट्वेंटी फाइव, ईच पार्ट को हम बोलेंगे twenty five, twenty five, twenty five, twenty five, तो ये टोटल मिला के हंड्रेड हो जाता है। किसी भी अमाउंट को एवरी हंड्रेड से कंपैरिजन करना, इसी का ही मतलब होता है percentage. Percentage are fractions with hundred as a denominator, ठीक है। देखो फिफ्टी परसेंट मीन्स क्या होता है, फिफ्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड होता है। हमारा हंड्रेड जो डिनोमिनेटर है वो हंड्रेड ही रहेगा, ठीक है। बाद में हम इसे सिंप्लीफाई करते हैं, फिफ्टी वन से फिफ्टी और फिफ्टी टू से हंड्रेड, तो ये वन बाय टू फ्रैक्शन को हम बाद में सिंप्लीफाई करते हैं, पर ये ओरिजिनल क्या रहती है, बेस में डिनोमिनेटर 100 ही रहता है, ठीक है, परसेंटेज में, और ऊपर एक्स, एक्स की वैल्यू कोई भी रहेगी 25, अगर 25% है तो यहाँ पे 25 रहेगा, एक्स की जगह पे 25 रहेगा, समझ रहे हो। ये 2 पॉइंट हो गए। It is represented by the symbol percentage, तो ये हम इस प्रकार से परसेंटेज से हम इस, इसे रिप्रेजेंट करते हैं। For example if Sam scored 30% marks in his maths test, it means that he scored 30 marks out of 100. देखो सैम को अगर 30% मार्क मिल गए तो इसका मतलब क्या होता है, उसको 100 मार्क में से उसको 30 मार्क्स मिल गए टेस्ट में, समझ रहे हो। तो परसेंटेज मैं समझता हूँ कि आपको समझ में आ चुका होगा अभी तक। तो ये डेफिनेशन हो चुकी है कंप्लीट। अब हम नेक्स्ट पार्ट देखेंगे फॉर्मूला। तो देखो यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, परसेंटेज का value divided by total value into 100 होता है, ठीक है। तो देखो वैल्यू मीन्स, देखो हमारे पास टोटल वैल्यू कितनी है। देखो मेरे पास अगर 4 एप्पल है, ठीक है, 4 एप्पल है, ठीक है, ये मेरे पास टोटल वैल्यू हो चुकी है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लो उसमें से मैंने 2 किसी और को दे दिए, ठीक है, 2 किसी और को दे दिए, तो कितने परसेंटेज अभी मेरे पास एप्पल बचे, तो इंटू 100 करने का। देखो फॉर्मूला क्या है, वैल्यू, जितने वैल्यू हमने दिया है किसी को, या फिर देख, देखो फोर फोर रुपीज़ मैंने कुछ लाया, उसको मैंने टू रुपीज़ से बेच दिया, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में भी आप परसेंटेज का यूज हो सकता है। मेरे पास फोर एप्पल थे, दो मैंने किसी को दे दिया, तो कितने मेरे पास कितने परसेंटेज बचे मेरे पास, तो देखो ये वन हो चुका, ये टू हो चुका, तो ये वन बाय टू, तो ये इंटू यहाँ पे फिफ्टी हो चुका, तो ये फिफ्टी परसेंट में आ चुका, मतलब फिफ्टी परसेंट मेरे पास अभी एप्पल है, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये परसेंटेज का फॉर्मूला होता है, value divided by total value. Total value मतलब जितने हमारे पास थे, टोटल अवेलेबल कितने हैं, और उसमें से हमने कितने दिए, कितने बेचे, कितने बचे, ठीक है, ये वैल्यू में आ जाता है इंटू हंड्रेड, तो ये परसेंटेज में हमें निकल कर आ जाएगा। उसके बाद देखो how to calculate the percentage of a number. For example देखो कैलकुलेट टेन परसेंटेज ऑफ एटी, तो अस्सी का आपको टेन परसेंट निकालने का है, ठीक है। आपको कोई भी नंबर का अगर किसी भी परसेंटेज में निकालने का है, मान लो एक हज़ार का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, ठीक है, सेवेंटी फाइव का बीस परसेंट कितना होता है, तो ये आप कैसे निकाल सकते हो। देखो यहाँ पे टेन परसेंट निकालने का है आपको अस्सी का, ठीक है, अस्सी का, तो टेन परसेंट मीन्स क्या होता है, टेन परसेंटेज मीन्स क्या होता है, वन डिवाइडेड बाय हंड्रेड होता है, ठीक है। तो टेन इंटू वन डिवाइडेड बाय यहाँ पे हंड्रेड और किसका परसेंटेज निकालने का है आपको? अस्सी का। अस्सी के टेन परसेंट निकालने का है, तो यहाँ पे अस्सी इसको मल्टीप्लाई करने का, बस इसको सॉल्व करने का, ए जीरो गया, ए जीरो गया, ए जीरो गया, ए यहाँ का जीरो गया, तो बचता है केवल एट। तो देखो यहाँ पे अस्सी का टेन परसेंट आ जाएगा eight, x is equal to eight. समझ में आया किस प्रकार से निकाला? सेम उसी प्रकार से आपको अगर सेवेंटी फाइव का टेन परसेंट निकालने का है तो टेन डिवाइडेड बाय यहाँ पे हंड्रेड करने का और इंटू सेवेंटी फाइव करने का, जो भी आंसर आएगा वो सेवेंटी फाइव का टेन परसेंट रहेगा। ठीक है, समझ रहे हो? तो ये पॉइंट भी हो चुका कंप्लीट। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं परसेंटेज टू फ्रैक्शन चार्ट। यहाँ पे देखो मैं थोड़ा स्मॉल कर रहा हूँ, अभी ये आपको फुल स्क्रीन के ऊपर पूरा का पूरा चार्ट दिख रहा है। तो देखो यहाँ पे परसेंटेज दिया है, यहाँ पे फ्रैक्शन दिया है, percentage fraction, percentage fraction, percentage fraction, percentage और फ्रैक्शन का कॉलम है। तो देखो यहाँ पे वन percent means one divided by hundred होता है, टू मीन्स वन बाय फिफ्टी होता है, थ्री मीन्स थ्री बाय हंड्रेड होता है। उसी प्रकार से देख लो फोर percent means one upon twenty five होता है, five percent means one by twenty, six percent means three by fifty. तो ये आपको इसमें से कुछ आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। ठीक है, आपको फर्स्ट टेन तो आपको ध्यान में रखने ही पड़ेंगे, उसके बाद इलेवन का, उसके बाद मान लो फिफ्टीन का, एटीन का, इस प्रकार से आप जो भी इसमें से ध्यान में रख सकते हो आप उसको ध्यान में रखो। ठीक है, तो आपको स्क्रीन के ऊपर सब कुछ दिख रहा होगा। देखो यहाँ पे 19 परसेंट मीन 19 बाय हंड्रेड रहता है, 20 परसेंट मीन्स वन बाय फाइव रहता है। सेम उसी प्रकार से देखो यहाँ पे 50 परसेंट मीन्स वन बाय टू होता है। ठीक है, 79 percent means 79 divided by hundred. ठीक है, या फिर आप किसी भी चीज़ को अगर आपको ध्यान में नहीं रखने का है तो देखो यहाँ पे 33 का मतलब 33 डिवाइडेड बाय हंड्रेड। देखो यहाँ पे 50, 50 का मीन्स क्या होता है, कहाँ कहाँ है 50, देखो यहाँ पे 50 है, तो 50 मीन्स क्या होता है, 50 डिवाइडेड बाय हंड्रेड होता है। ठीक है, 50 डिवाइडेड बाय हंड्रेड। बाद में इसे सिंप्लीफाई करके ये वन बाय टू हो जाता है, तो यहाँ पे 50 का वन बाय टू। आप इस प्रकार से भी सिंप्लीफाई करके याद रख सकते हो। ठीक है, कोई भी चीज़ देखो 75 का, 75 का देखो यहाँ पे थ्री बाय फोर है, तो ये थ्री बाय फोर कैसे आया, देखो 75 डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो देखो ये 25 से डिवाइड होता है, तो 25 से थ्री बार डिवाइड हुआ तो ये 25 इंटू थ्री, ठीक है, 75, और 25 ट्वेंटी फाइव इंटू फोर किया तो 100 हो जाता है, तो ये थ्री बाय फोर, तो देखो 75 का यहाँ पे थ्री बाय फोर आ गया। अगर आपको ये थ्री बाय फोर, ये three by ten, eight by twenty five अगर ये ध्यान में नहीं रखता तो आप इस प्रकार से इसको सिंप्लीफाई भी करके याद रख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने वन से लेके हंड्रेड तक यहाँ तक आपको यहाँ पे परसेंटेज का फ्रैक्शन में कन्वर्जन किया है। आप इसका झेरोक्स निकाल के आप जहाँ पे भी स्टडी करते हो वहाँ पे चिपका दो, ठीक है। ये बहुत ही यही परसेंटेज आप आगे का profit and loss maximum chapter इसी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। परसेंटेज एंड फ्रैक्शन से अगर आपको एक कन्वर्जन करना आ गया तो सभी टॉपिक जो भी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के टॉपिक है आप आसानी से मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो, ठीक है। ये देखो ये एक चार्ट हो चुका, ये फर्स्ट चार्ट है। सेकंड चार्ट देखो यहाँ पे, सेकंड चार्ट छोटा, छोटा सा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 1.5 परसेंट, ठीक है, 1.5 मीन्स देखो थ्री बाय टू हंड्रेड होता है, 2.5 मीन्स वन बाय फोर्टी होता है, 3.5 मीन्स सेवन डिवाइडेड बाय two hundred होता है, 4.5 मीन्स नाइन डिवाइडेड बाय two hundred होता है, 5.5 मीन्स 11 डिवाइडेड बाय two hundred होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे 10.5 तक दिया है। उसी के बाद यहाँ पे देखो 0.11 परसेंट मीन्स वन बाय नाइन होता है, 0.22 परसेंट मीन्स टू बाय नाइन होता है, ठीक है। अब दिखाता हूँ मैं आपको, अगर आपको मान लो एग्जाम में आ गया आपको thirty three, three point thirty three का आपको दिखाने का है, ठीक है। 33 कहाँ पे, देखो यहाँ पे 33, 33 यहाँ पे 33.33 का दिखाने का है, तो ये 33 डिवाइडेड बाय 100 है, ठीक है। तो ये 33 का 33 डिवाइडेड बाय 100 हो चुका, और आपने को 33.33 का चाहिए, तो देखो यहाँ पे 0.33 यहाँ पे ज़्यादा है, तो आप इसमें प्लस करोगे 3.9, तो इनकी जो भी एडिशन आ जाएगी तो ये आपको फ्रैक्शन में 33.33 का आपको फ्रैक्शन में मिल जाएगा, इन दोनों की एडिशन किया तो, ठीक है। अगर आपको मान लो 12.5 की निकालने का है तो 12 की क्या है 3.25 है और 0.5, तो 0.5 की देखो यहाँ पे, तो 0.5 के यहाँ पे नहीं दिया, ठीक है, तो zero point one by two means point five आ जाता है, तो वो भी जाने दो। आपको क्या करने का है, 12.5 का निकालने का है, ठीक है। तो आप 10 का भी ले सकते हो, देखो 10 का कितना है यहाँ पे, 10 का है वन बाय टेन है, ठीक है। 10 का क्या है वन बाय टेन है, वन बाय टेन है। आपको कितने का निकालने का है, 12.5 का निकालने का है, तो ये 2.5 का क्या है, 2.5 का वन बाय फोर्टी है, तो आप इसमें वन बाय फोर्टी ऐड करोगे तो आपको यहाँ पे 12.5 का फ्रैक्शन भी मिल जाएगा। इसी प्रकार से आप सभी कौन सा भी पॉइंट दिया जाएगा आपको तो इसी चार्ट का यूज करके आपको फ्रैक्शन में कन्वर्जन करना उसका आ जाएगा। जब हम एग्जाम्पल देखेंगे तो हम भी इसी का मेथड, जो मैंने मेथड अभी बताई इसी मेथड का यूज करके हम वहाँ पे निकालेंगे, ठीक है, समझ रहे हो। तो इसका आप ये जो भी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है इसका आप जेरोक्स निकाल के आपके टेबल पे आप जहाँ पे भी बैठते हो वहाँ पे चिपका दो। जितने बार आप इसे देखोगे, रेगुलरली देखोगे तो ये 10-12 दिन में आपको ये पूरा का पूरा चार्ट ही समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके भी आप बता सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी जरूर करने का। देखो फर्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे the ratio of five S to four expressed as a percent is equals, मतलब देखो फाइव एस टू फोर दिया है, मतलब ये परसेंटेज में कितना होता है, 125% होता है, 80, 40 और यहाँ पे 20 दिया है। तो देखो फाइव एस टू फोर दिया है मतलब फाइव डिवाइडेड बाय फोर, और नीचे का क्या होता है, टोटल वैल्यू रहती है हमारी, टोटल वैल्यू रहती है, हमने फॉर्मूला देखा है परसेंटेज का, टोटल वैल्यू मतलब ये four is equal to hundred percent है, फोर इज इक्वल टू क्या है, हंड्रेड है, ठीक है, समझ रहे हो। तो एक इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो एक इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव है तो फाइव इज इक्वल टू यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा। समझ में आया आपको? देखो फाइव एस टू फोर मतलब जो नीचे डिनोमिनेटर में जो रहता है वो परसेंटेज का है, डिनोमिनेटर हमेशा सौ रहता है, जो भी वैल्यू रहेगी वो इज इक्वल टू सौ रहेगा। तो देखो फोर इज इक्वल टू सौ है तो एक इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव, तो ऊपर क्या है फाइव है, तो five is equal to one twenty five, मतलब फाइव एस टू फोर ये क्या एक्सप्रेस करता है, कितना परसेंटेज ये रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये वन ट्वेंटी फाइव परसेंटेज रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब four is equal to hundred percent है तो फोर से भी ज्यादा है, फाइव है तो एक सौ पच्चीस परसेंट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल सॉल्व हो चुका है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, सेकेंड एग्जाम्पल। तो देखो यहाँ पे second example, a fruit seller had some apples, ठीक है, उसके पास कुछ तो एप्पल थे। He sells forty percent apple and still has four hundred and twenty apples. Originally he had how many apples? देखो एक फ्रूट सेलर था, उसके पास कुछ तो एप्पल थे। ही सेल्स मतलब उसने फोर्टी परसेंट एप्पल बेच दिए, ठीक है, and still has four hundred and twenty apples, मतलब देखो सिक्सटी परसेंट उसके पास बचे, सिक्सटी परसेंट के लिए कितना कितना एप्पल है यहाँ पे, चार सौ बीस एप्पल है, ठीक है, समझ रहे हैं। और फोर्टी परसेंट एप्पल उसने बेच दिए तो फोर्टी परसेंट के लिए कितना आएगा, और इन दोनों की एडिशन किया तो हमें total apple, how many apple he had, how many apple, तो उसके पास कितने एप्पल थे टोटल, ये हमें आ जाएगा। तो देखो सिक्सटी परसेंट के लिए यहाँ पे चार सौ बीस है, ठीक है, ठीक है, 60% के लिए। तो एक परसेंटेज के लिए अगर हम निकाले तो एक, एक परसेंटेज के लिए यहाँ पे 7 एप्पल आ जाते हैं, ठीक है, 7 एप्पल आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखो एक, एक परसेंटेज के लिए 7 एप्पल आ जाते हैं, तो 40% के लिए 28, ठीक है, 7 इंटू फोर ट्वेंटी एट और ये 0 यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह पे 280 एप्पल आ जाएंगे, ठीक है। और इनके एडिशन किया तो यहाँ पे 0 8 9 10, यहाँ पे, यहाँ पे भी 0 एक एडिशन में गया 4 5 6 7, तो यहाँ पे 700 एप्पल आ जाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी रहेगा। समझ में आया क्या किया? देखो 40% एप्पल उसने बेच दिए और बेच देने के बाद उसके पास कितने पर एप्पल बचे? 420, मतलब परसेंटेज में कितने बचे? 60% एप्पल बचे। तो 60% के लिए 420 है, तो 40% के लिए कितने बेचे होंगे उसने? तो 280 बेचे, तो टोटल कितने हो गए? 700। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, इसका आंसर देख लेते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है और यहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन किया है। अगर आप इस प्रकार से फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। आप खाली कंसेप्ट देख लो, ट्रिक आप आपके माइंड में निकालो कि किस प्रकार से निकाल सकते हो। एक तो रेशियो से निकाल सकते हो या फिर फ्रैक्शन का यूज करके भी निकाल सकते हो आप, ठीक है, या फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके भी निकाल सकते हो। आपको जो अच्छा लगता है वो उसी से आप निकालो, ठीक है। आपको खाली स्पीड यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, जितने मैक्सिमम प्रॉब्लम आप सॉल्व करोगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे एग्जाम्पल 2 भी सॉल्व हो चुका है। एग्जाम्पल 3 देखते हैं। देखो क्वेश्चन को रीड करो ध्यान से। In an election between two candidates 65 votes are declared invalid. One candidate gets 52% votes and win by 98 votes. Find the total number of votes. ठीक है, देखो ध्यान से देखो, वीडियो को पॉज करो, फिर भी क्वेश्चन को रीड आउट करो अच्छे से, और जब समझ में आए तभी आगे बढ़ने का। देखो क्या दिया है, 65 वोट्स डिक्लेयर्ड इनवैलिड है, ठीक है, तो इसे थोड़ा अलग से रख देते हैं आप। वन कैंडिडेट गेट्स 52 वोट्स, तो देखो 52 वोट्स एक कैंडिडेट को मिल गया है, ठीक है, तो दूसरे कैंडिडेट को कितना मिला, मिला होगा वोट्स, 48% वोट दूसरा कैंडिडेट को मिला होगा, समझ रहे हो। और विन बाय 98 वोट्स, तो देखो इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 4 परसेंटेज का डिफरेंस है, और 4 परसेंटेज के लिए 98 वोट्स यहाँ पे हो चुके हैं, ठीक है, समझ में आया आपको। देखो 52 वोट्स कैंडिडेट को मिला है और वो 98 वोट से वो क्या है, जीता हुआ है, ठीक है, समझ रहे हो आप। फिर 65 तो इनवैलिड है, उसका तो कोई मतलब ही नहीं है। तो देखो यहाँ पे इसको 52 वोट्स मिले तो बचे हुए कैंडिडेट को 48 वोट्स मिलेंगे, ठीक है, और इन दोनों में डिफरेंस 4% है, और ये कितने परसेंट से, कितने वोट से विजेता हुआ है, 98, तो 4% के लिए 98 है। तो देखो यहाँ पे इन दोनों की एडिशन अगर 100 किया तो 100 के लिए कितना हो जाएगा, एक्स मान लेते हैं। तो देखो यहाँ पे 98 इंटू हंड्रेड किया, ठीक है, 100 डिवाइडेड बाय 4 किया, तो देखो इसे 2 से डिवाइड किया और यहाँ पे बच जाता है 50, ठीक है, और यहाँ से 2 से डिवाइड किया तो इससे देखो यहाँ पे फोर ज एट और यहाँ पे 1 आ चुका, तो यहाँ पे 19, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 19 हो चुका है और 50 इंटू फिफ्टी किया तो 2500 हो जाता है, और उसमें से ठीक है एक बार 50 माइनस किया तो यहाँ पे ठीक है 49 इंटू फिफ्टी कर रहे हैं हम, देखो शॉर्ट में, तो यहाँ पे two hundred, two hundred and five hundred, two thousand five hundred में से 50 एक बार माइनस किया तो 2450 यहाँ पे आ जाता है। तो ये 100% वोट के लिए, ठीक है, 100% वोट के लिए कितना आया हमारा 2451, ठीक है। इसमें अब हम ये 65 वोट्स ऐड करेंगे, ठीक है, तो two four five zero, two four five zero plus sixty five करेंगे हम यहाँ पे, तो क्या आता है देखो यहाँ पे फाइनल आंसर फाइव, फाइव फाइव टेन इलेवन, यहाँ पे 1 कैरी 1 हो गया, फोर प्लस वन यहाँ पे 5 और यहाँ पे 2 एज इट इज, तो 2515, तो 2515 यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में है। समझ में आया किस प्रकार से सॉल्व किया? अगर वीडियो समझ में नहीं आया तो रिवाइज करके भी आप देख सकते हो। देखो इसका आंसर देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर डी है, ऑप्शन नंबर डी, और यहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन भी किया है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर 3 जो भी है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल 4। तो देखो यहाँ पे next example, in an examination 35% is passing mark, मतलब एक एग्जाम है और उसको पास होने में 35% मार्क्स लगते हैं। One candidate obtained 135 marks and failed by 40 marks, then find the maximum marks. तो देखो यहाँ पे एक कैंडिडेट को 135 मार्क्स मिले हैं और वो कैंडिडेट 40 मार्क्स से फेल हो चुका है, और फाइंड द मैक्सिमम मार्क्स, तो एग्जाम कितने मार्क की रहेगी ये हमें फाइंड आउट करने का है। तो देखो 35% को पास है और मतलब 35% के लिए पास है और वो कैंडिडेट को 135 मार्क्स मिले हैं और वो कैंडिडेट 40 मार्क्स से फेल हो चुका है। तो देखो 35% के लिए इज इक्वल टू 135 प्लस 40 रहेगा, तो इसका एडिशन क्या आ जाएगा 103 4 5 6 7 टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो 175 इज इक्वल टू 35% है।
समझ रहे हो आप? तो 35% के लिए 175 है, तो 35% के लिए 35% के लिए 175 है। तो देखो यहाँ पे 100% के लिए कितना रहेगा x, तो x की वैल्यू अगर हम निकालें तो देखो यहाँ पे 100 इंटू 175 डिवाइडेड बाय 35 हो जाएगा। तो इसका कैंसिलेशन करते हैं, 5 से इसे डिवाइड करते हैं तो 5 7 यहाँ पे आ जाएगा, और इसे भी 5 से डिवाइड करते हैं तो 5 3 ज़ 15, 2 बचता है तो 5 इंटू फाइव, ठीक है, 25, तो यहाँ पे 35 का हो जाता है। तो देखो यहाँ पे सेवन वन ज़ सेवन, सेवन फाइव ज़ थर्टी फाइव, ठीक है, और यहाँ पे बाद में 100 इंटू फाइव किया तो कितना आ जाता है 500, ठीक है। तो यहाँ पे 500 ऑप्शन नंबर ए में है। तो यहाँ पे तो देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर देखते हैं इसका क्या है। देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है। समझ में आया किस प्रकार से निकाला। तो ये फोर्थ एग्जाम्पल भी यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर फिफ्थ। तो देखो example five, Rahul got a 5% hike in his salary. His current salary is dollar में दिया है 70,000, ठीक है, 70,000। Calculate his revised salary after promotion. तो देखो 100% के लिए यहाँ पे 70,000 दिया है, ठीक है, 70,000 दिया है, और 5% हाइक मतलब इंक्रीज हुआ है तो उसकी सैलरी क्या हो जाएगी, 105% हो जाएगी। ये देखो ये समझ में आएगा। देखो 100% उसकी सबसे फर्स्ट उसकी सैलरी थी तो 100% के लिए 70,000, उसके बाद उसको 5% की हाइक मिली, मतलब टोटल सैलरी क्या हो जाएगी, 105% हो जाएगी। तो यहाँ पे x मान लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम अगर सॉल्व किया इसको तो देखो यहाँ पे सेवन जीरो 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 और एक बार जीरो इंटू यहाँ पे हो जाएगा 105, ठीक है, और डिवाइडेड बाय 100 करना पड़ेगा। तो देखो ये डबल जीरो गए, ये डबल जीरो गए, तो बचता है क्या है 700 इंटू 105।
तो देखो इनका मल्टीप्लिकेशन कैसे करोगे, ये अब फिलहाल के लिए सौ मान लो। तो देखो यहाँ पे सेवन वन टू, ये डबल जीरो और ये डबल जीरो, ठीक है, तो ये सत्तर हज़ार यहाँ पे हो चुके हैं। और एक बार हमें इसमें ऐड करने का है क्या, फाइव, फाइव बचा है ना, तो seven hundred into five, seven hundred into five करने का आप, तो देखो सेवन इंटू फाइव कितना होता है, थर्टी फाइव होता है। तो यहाँ पे प्लस हम थर्टी फाइव करेंगे, seven into five thirty five और ये two zero as it is, तो ये यहाँ पे टू जीरो, तो seventy three thousand, seventy three thousand यहाँ पे फाइव हंड्रेड उसकी सैलरी हो जाएगी। कब, प्रमोशन होने के बाद। तो यहाँ पे seventy three thousand five hundred option number B में है, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप निकाल सकते हो। या फिर देखो सौ परसेंटेज के लिए सेवन सेवेंटी थाउजेंड है, तो आप वन परसेंटेज के लिए भी निकाल सकते हो। तो एक परसेंटेज के लिए निकाला तो फाइव परसेंटेज के लिए भी आप बाद में निकाल सकते हो, और ये सेवेंटी थाउजेंड प्लस वो फाइव परसेंट ऐड करके आप निकाल सकते हो, फिर भी आपका आंसर seventy three thousand five hundred ही आ जाएगा। तो देखो दोस्तों इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन में। तो यहाँ पे एग्जाम्पल पूरे सॉल्व हो चुके, इसका आंसर देखना भूल गए हम। देखो इसका आंसर देखते हैं, ऑप्शन नंबर बी है और यहाँ पे सब कुछ डिस्कस किया है। Seventy three thousand five hundred dollar उसकी हाइक हो जाएगी, ठीक है, आफ्टर प्रमोशन। तो यहाँ पे एग्जाम्पल पूरे सॉल्व हो चुके हैं। और प्रैक्टिस सेट, तो मैं आपको प्रैक्टिस सेट दिखाता हूँ। तो देखो एक पीडीएफ है जिसमें क्वेश्चन आंसर और उसका ऑप्शन दिया है, एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। और दूसरी पीडीएफ जो सेकंड पीडीएफ है उसमें क्वेश्चंस भी दिए हैं और उसका उसी के साथ साथ उसका आंसर भी दिया है और उसका सॉल्यूशन भी दिया है। तो ये आप डाउनलोड करके आप इसे सॉल्व कर सकते हो प्रैक्टिस के तौर पे। बाकी का सब कुछ तो मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया है, खाली आपको ये परसेंटेज और टू फ्रैक्शन चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे के चैप्टर भी जो भी हम देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस, वो भी इसी के ऊपर डिपेंड है, इस चार्ट के ऊपर, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन तो फ्रैक्शन से ही सॉल्व हो जाते हैं वहाँ पे। तो ठीक है, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करने का। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।